नमस्कार दोस्तों दोस्तों pcsacademy में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। और दोस्तों हम लोगों की UPPCS mains 2019 के लिए और 20 के लिए आंसर राइटिंग की सीरीज़ चल रही थी। उसी सीरीज़ में अभी तक हम लोगों ने इक्यावन पार्ट देख लिए थे। आज हम लोग बावनवां पार्ट देखेंगे। प्रत्येक पार्ट में हम लोग दो प्रश्नों को देखते हैं, ठीक है। आज का जो प्रश्न है पेपर थर्ड का प्रश्न है और प्रश्न संख्या 103 है और 200 शब्द सीमा में इस प्रश्न को आप लोगों को लिखना है, ठीक है। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और दोस्तों डेली आपका दोपहर में 3 से 4 के बीच में लाइव डिस्कशन हो रहा है, ठीक है। तो जो लोग भी प्रीलिम्स 2020 और मेंस 2020 की तैयारी करना चाहते हैं तो उनके लिए है। और अच्छे से आप लोग डेली वर्क करते रहिए। डेली वर्क में आप लोगों को जो भी कार्य दिया जाता है तो उसको पूरी ईमानदारी के साथ में दीजिए। और दोस्तों मैं सभी लोगों से कहना चाहता हूँ कि मैं भी यहाँ पर देख रहा हूँ और जहाँ पर आप रह रहे हैं वहाँ पर भी आप लोग देख रहे होंगे कि अभी भी लोग समझ नहीं रहे हैं, कोरोना की गंभीरता को कोई भी नहीं समझ रहा है, ठीक है। मैं देखता हूँ कि पूरा दिन कोई ना कोई कोई ना कोई निकलता रहता है, पुलिस की गश्त भी लगी रहती है, उसके बावजूद भी निकलता रहते हैं। तो जो लोग भी हैं, जो लोग भी मुझे सुन रहे हैं, उनसे मेरी अपील है कि आप लोग घर से मत निकलिए, प्लीज़ घर से मत निकलिए। जो कोरोना वायरस है बहुत ही घातक बीमारी है और बहुत तेज़ी से स्प्रेड होता है। तो ये कुछ बातें हैं, मेरी आपसे अपील है, आप लोग प्लीज़ घर से बाहर मत निकलिए। अगर बहुत ज़रूरी हो तभी आप निकलिए, वो भी सिंगल व्यक्ति निकलिए, ठीक है। चलिए आज का प्रश्न देखते हैं। प्रश्न जो है आपका जीएस थर्ड पेपर का है, प्रश्न संख्या 103 है और 200 शब्द सीमा में इस प्रश्न को लिखना है। लिखने से पहले वही सावधानियाँ कि जैसे जो ग्रामर की गलतियाँ हैं वो आपसे नहीं होनी चाहिए, और जो इंट्रोडक्शन पार्ट है, बॉडी पार्ट है, कंक्लूजन पार्ट है, तो तीनों में एक एक कोटेशन आप लोग ज़रूर डालिए। कोई महान विचारक की लाइन, कविता, श्लोक, मूवी के गीत, बोल, ये सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं और अपने उत्तर को बेहतर बना सकते हैं। तथ्यों का भी समावेश करिए और डायग्राम का अगर हो सके तो डायग्राम का भी प्रयोग करिए जहाँ पर भी रेलेवेंट हो। दोस्तों जो चीज़ें हैं, जो प्रश्न लिखना होता है, तो दोस्तों ये चीज़ें आपको वहाँ एग्ज़ाम हॉल में करनी पड़ेंगी, ठीक है। जो जिन लोगों को लगता है कि वहाँ पर हम अलग तरीके से करके चले आएँगे, नहीं, अलग तरीके से नहीं करना है, यही सेम टू सेम चीज़ वहाँ पर आप करते हैं। और अगर नहीं करते हैं तो आप सोच कर देखिएगा, जिन लोगों ने मेंस दिया हो उनसे पूछिएगा कि चीज़ें किस तरीके से वहाँ एग्ज़ाम हॉल में चलती हैं, ठीक है। आप लिखने बैठेंगे, आपको पॉइंट्स याद नहीं आएँगे, तो कम से कम यहाँ से फ्लो चार्ट और कीवर्ड के माध्यम से आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। इसकी पीडीएफ दोस्तों आपको पेड व्हाट्सएप ग्रुप चल रहा है, 2000 मेंस 2020 mains के लिए, ठीक है। तो जो लोग भी ज्वाइन करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल पड़ी हुई है, या तो इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। चलिए आज का प्रश्न देखते हैं। भारत में फसल वितरण की स्थिति पर प्रकाश डालना है, ठीक है। भारत में देखिए बहुत सारी जो कृषि फसलें हैं उनका उत्पादन किया जाता है और अलग-अलग क्षेत्रों में किया जाता है। तो कौन सी चीज़ें कहाँ पर किस मात्रा में उत्पादन होता है, तो इन सारी चीज़ों को आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से बताना है। अब देखिए फसलों की बात जहाँ तक कर लेते हैं तो जो हमारा भारत देश है वह सॉरी बहुत ही कृषि विविधता वाला देश है। कृषि में बहुत विविधता पाई जाती है, अनेक फसलों का उत्पादन किया जाता है, अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग राज्यों में ये चीज़ें की जाती हैं। जैसे देखिए जूट हो गया, चावल हो गया, चाय हो गई और गेहूँ हो गया, गन्ना हो गया, मोटे अनाज हो गए, ठीक है, कपास हो गया, रागी हो गया, ये सारी बहुत सारी ढेर सारी फसलें हमारे यहाँ की जाती हैं। मटर हो गया, चना हो गया, मोटे अनाजों में जो चीज़ें आती हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हमारे भारत देश में की जाती हैं। और कृषि कार्यों के अनुसार, कृषि फसलों के अनुसार जो प्रदेश हैं उनका विभाजन हमारे यहाँ किया गया है, ठीक है। 200 शब्द सीमा में लिखना है, जो भी चीज़ें हैं टू द पॉइंट आप लोग एग्जामिनर को बताइए, ठीक है। अब देखिए जो फसलों का वितरण है उसको अब देख लेते हैं, जो मेन पोर्शन है, जो कोर पोर्शन है उसको हम लोग देखते हैं। तो देखिए हमारे यहाँ जैसे गेहूँ गन्ना की बात की जाती है तो गेहूँ और गन्ना, ठीक है, गेहूँ गन्ना में जो प्रमुख राज्य आते हैं, गेहूँ में उत्तर प्रदेश प्रथम पर आता है, ठीक है। अब गन्ना जो है, गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश है, लेकिन अगर चीनी के प्रोडक्शन में बात करेंगे तो महाराष्ट्र फर्स्ट पे आता है, ठीक है। तो ये मुख्यतः गेहूँ और गन्ना के प्रदेश माने जाते हैं, जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, और जो बिहार है, ठीक है, जैसे जो बिहार का पोर्शन है तो उत्तरी बिहार में ये चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है। इन चीज़ों जो गेहूँ है, गन्ना है, इनका फसलों का उत्पादन किया जाता है। अब अगली फसलों के बारे में हम लोग देख लेते हैं कि जूट, चावल, चाय, तो इन फसलों के कृषि जो कृषि की जाती है, जो खेती की जाती है, जूट, चाय और चावल, तो इनके प्रदेश कौन-कौन से हैं। तो जब इन प्रदेशों की जहाँ तक बात करते हैं तो इनमें सबसे पहले आता है चावल में पश्चिम बंगाल आता है, ठीक है, पश्चिम बंगाल हो गया, असम हो गया, असम में चाय बड़ी मात्रा में उगाई जाती है, ठीक है, ओडिशा हो गया, बिहार हो गया, तो इन सारी चीज़ों में चावल, जूट, चाय का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। अब अगली चीज़ क्या है, अगली चीज़ जो फसल है हमारे यहाँ वितरण को देख रहे हैं, और कपास तिलहन के उत्पादक राज्य। तो देखिए सबसे पहले तो कपास और तिलहन उत्पादक राज्यों में जो है महाराष्ट्र हो गया, गुजरात हो गया, ठीक है, तिलहनी फसलों में मध्य प्रदेश हो गया, और मुख्यतः यहाँ पर काली मिट्टी वाले क्षेत्र हैं तो यहाँ पर जो कपास तिलहन का उत्पादन अधिक मात्रा में किया जाता है, ठीक है। अब अगली चीज़ क्या है, मोटे अनाज। मोटे अनाजों की बात कर लेते हैं, जैसे मटर हो गया, चना हो गया, तो इनमें कौन से राज्यों में उत्पादन होता है, ठीक है। जैसे मध्य में जाएंगे तो मध्य में मध्य प्रदेश है, बिल्कुल मिडल में, राजस्थान उसी के ऊपर साइड में बगल में चलेंगे तो राजस्थान पड़ता है, गुजरात है, जो उत्तरी गुजरात है वहाँ पर मोटे अनाजों का उत्पादन किया जाता है। कई क्षेत्रों में उत्तर प्रदेश में भी मोटे अनाजों का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब अगली चीज़ क्या है, अगली चीज़ फल उत्पादक राज्यों को देख लेते हैं कि ऐसे राज्य जहाँ पर फलों का उत्पादन अधिक किया जाता है, ठीक है। अब जैसे जो राज्य हैं इनको आप अंडरलाइन कर सकते हैं, जो कीवर्ड होते हैं इनको आप ज़रूर अंडरलाइन करिए, ठीक है। फल उत्पादक राज्यों की बात करते हैं तो जैसे सेब है आपका जम्मू कश्मीर हो गया, पंजाब हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, तो इन सारे जगहों से फलों का उत्पादन अधिक होता है, ठीक है। और जो लास्ट में है, लास्ट में देखिए रागी व अन्य फसलों का उत्पादन कहाँ किया जाता है, तो रागी व अन्य फसलों का उत्पादन जो है मुख्यतः मध्य प्रदेश में है। और दक्षिण भारत के जो राज्य हैं, जैसे ये दक्षिण भारत के जो राज्य हैं, ये नीचे वाला पोर्शन के राज्य, तो इनमें किया जाता है, जिनमें केरला हो गया, कर्नाटक हो गया, और आंध्र प्रदेश हो गया, तमिलनाडु हो गया, तेलंगाना हो गया, उड़ीसा हो गया। तो ये दक्षिण भारत के जितने भी राज्य हैं इनमें यहाँ पर मुख्यतः जैसे लाल मिट्टी और पीली मिट्टी पाई जाती है तो इनमें उत्पादन किया जाता है। जैसे केरल में है मसालों का उत्पादन किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ दक्षिण भारत के राज्यों में मिलती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को फसल वितरण के बारे में बताना है। अच्छी तरीके से इस प्रश्न को आप लोग लिखिए, ठीक है। और ध्यान रखिए 200 शब्द सीमा में इस प्रश्न को आप लोगों को लिखना है, ठीक है। चलिए आज का दूसरा प्रश्न देखते हैं। आपका करंट अफेयर का प्रश्न है और प्रश्न संख्या 104 है। 200 शब्द सीमा में इस प्रश्न को भी आप लोगों को लिखना है, ठीक है। प्रश्न क्या है, प्रश्न को देख लेते हैं। भारत में कृषि उत्पादों की कीमतों में, जैसे जो हमारे यहाँ कृषि उत्पाद हैं तो उनकी कीमतों में जो उतार चढ़ाव आते हैं, अभी हाल ही में प्याज के दामों में उतार चढ़ाव आए थे, बहुत ज़्यादा आ गए थे। अब वर्तमान में अगर आजकल में देखें तो इस समय टमाटर के दाम बहुत ज़्यादा बिक रहे हैं, सभी सब्जियों के दाम जो हैं बहुत ज़्यादा बिके बिक रहे हैं, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि भारत में कृषि उत्पादों के कीमतों में जो उतार चढ़ाव होता है उसके कारणों को बताना है, और इसके बाद ये जो उतार चढ़ाव जो है, अस्थिरता जो है कीमतों में, तो इसके प्रभाव किन किन पर पड़ते हैं, किस किस पर इसके प्रभाव पड़ते हैं, इनके प्रभावों की चर्चा करनी है, ठीक है।
तो अब एक एक करके हम लोग चीज़ों को देखेंगे और वही चीज़ें लिखने से पहले जैसे ग्रामर की गलतियाँ आपसे नहीं होनी चाहिए, जो इंट्रोडक्शन पार्ट है, बॉडी पार्ट है, कंक्लूजन पार्ट है, तो तीनों में अगर एक एक कोटेशन, कविता, श्लोक, मूवी के गीत, बोल, ये सारी चीज़ें ऐड कर देते हैं तो आपका उत्तर अच्छा हो जाता है, ठीक है। हैंड राइटिंग अगर अच्छी है तो आपके अच्छे मार्क्स मिलने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं, क्योंकि देखिए सुंदर राइटिंग अच्छी ही होती है, लेकिन उसके साथ में आपका कंटेंट अच्छा होना चाहिए, ठीक है। और क्या चीज़ें हैं कि जैसे जो शब्दों का चयन है, जो उत्तर लिखते हैं उसमें लयबद्धता होनी चाहिए, जो प्रश्न उत्तर लिख रहे हैं उसको पैराग्राफ और पॉइंट्स के फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं, दोनों को समावेश करते हुए। तथ्यों का समावेश करना है आप लोगों को, ठीक है, डाटा, डायग्राम, इन सारी चीज़ों का भी प्रयोग आप लोगों को करना है, ठीक है। अब देखिए सबसे पहली बात यही है कि भारत में कृषि उत्पादों की कीमतों में उतार चढ़ाव के कारणों को बताना है, इसके बाद प्रभावों पर चर्चा करनी है। तो देखिए भारत में कृषि उत्पादों में जो उतार चढ़ाव है वो बहुत ही कई कारणों पर निर्भर करता है। तो सबसे पहली चीज़ यही है, हमारा जो देश है वो मानसूनी प्रकार की जलवायु वाला देश है और हमारे यहाँ अनेक प्रकार की जलवायु पाई जाती हैं कि जैसे सूखा होता है और बरसात होती है, ठंडी होती है। तो इस टाइप में हर एक जलवायु एक साल में जो पूरा का पूरा क्लाइमेट है वो परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। और मौसमी परिघटनाएँ भी होती हैं कि जैसे कभी-कभी ऐसा होता है कि सूखा आ गया, बाढ़ आ गई या सुनामी आ गया, तो इससे क्या है, फसल नुकसान हो जाती है। और अगर फसलों का नुकसान होगा तो आप सोच कर देखिए कि डिमांड आपकी बढ़ जाएगी और आपके पास सप्लाई साइड कमज़ोर हो जाएगी। तो इससे क्या है, कीमतों में बहुत भारी जो बढ़ोतरी है, वृद्धि है, वो होती है, ठीक है। तो आप सोच कर देखिए कि जैसे आपकी जो मांग है वो बहुत ज़्यादा है और पूर्ति साइड जो आप सप्लाई साइड है पूर्ति नहीं हो पा रही है, तो ऐसे में क्या है, जो वस्तुएँ हैं, जो कृषि उत्पाद है, उनकी डिमांड मतलब कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ जाएँगी, ठीक है। तो सबसे पहला रीज़न यही आता है कि जो मौसमी परिघटनाएँ होती हैं उनके कारण जो फसल नष्ट होती है उसके कारण कीमतों में बहुत ज़्यादा अधिक जो प्रभाव है वो देखा जाता है, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है, जलवायु परिवर्तन। हमारे यहाँ अनेक प्रकार की जलवायु पाई जाती है, ठीक है। गर्मी पड़ती है, सर्दी पड़ती है और उसके बाद में जो बरसात का मौसम आता है, ठीक है। और फसलों की जहाँ तक बात करें तो हमारे यहाँ अनेक प्रकार की फसलों का उत्पादन किया जाता है। रबी की फसल है, खरीफ की फसल है, जायद की फसल है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें समय समय पर समय के अनुसार चीज़ें की जाती हैं। लेकिन अगर क्लाइमेट चेंज होने लगा, अब आप वर्तमान में सोचिए कि मार्च महीने में बारिश हो रही है, आप लोगों ने भी ये फील किया होगा, अभी ऐसा कभी नहीं हुआ है, अभी तक कभी भी मार्च के महीने में कभी भी बारिश नहीं होती थी, ठीक है। कभी कभार अलग बात है, ठीक है, कि ठंडी के दिनों में जैसे जनवरी फरवरी में पश्चिमी विक्षोभ के कारण जो बारिश होती थी तो वो हो जाती थी, लेकिन मार्च अप्रैल में जो मार्च चल रहा है, मार्च में तो अच्छी खासी गर्मी पड़ती थी। लेकिन इस बार क्या है, जलवायु परिवर्तन जो हुआ है, क्लाइमेट चेंज जो, जो हुआ है, उसके कारण बरसात हो रही है और इस बरसात के कारण बहुत सारी फसलें नष्ट हो गई हैं। आप लोगों ने भी देखा होगा ओले गिरे हैं, ठीक है, ओला गिरना, ओलावृष्टि जो होती है ये भी फसल को नुकसान पहुंचाती है, ठीक है। जो हानिकारक उर्वरक जो हैं उनका अधिकतम उपयोग जो किया जाता है उससे भी फसल नष्ट होती है, उससे भी उत्पादन एक समय के लिए बढ़ता है, लेकिन उर्वरता जो होती है उस ज़मीन की वो भी घटती जाती है। तो ये भी जो अब भाई फसल का उत्पादन तो भाई सीधे सीधे कम होता जाएगा ना, तो ये सारी चीज़ें जो कृषि उत्पाद है उनके कीमतों में उतार चढ़ाव का मुख्य कारण माना जाता है। अगली चीज़ क्या है, कृषि का अलाभकारी होना भी कीमतों का उतार चढ़ाव। जैसे मान लीजिए यह ये एक किसान है, अब आज की डेट में यह पलायन कर रहा है शहरों की तरफ कि हमें अ, कोई जॉब मिल जाए या हम जिससे अपनी जीविका अर्जन कर सकें, कोई धंधा कर लें, कोई आय का सृजन कर लें किसी तरीके से, ठीक है। क्योंकि कृषि जो है, एग्रीकल्चर जो है, अब प्रॉफिटेबल नहीं रह गई है, ठीक है। आप लोग भी जानते हैं इन सभी कारणों से क्या होता है कि कृषि जो एग्रीकल्चर है वो अलाभकारी हो गई है, लाभ नहीं उतना मिल पा रहा है। कुछ तो बाजार के कारण, कुछ बिचौलियों के कारण, कुछ हमारे यहाँ बाजार व्यवस्था जो मार्केट है उसके कारण, ठीक है। तो ये सारे के सारे कारण मिलकर कृषि को अलाभकारी बना देते हैं। जब कीमत अच्छी किसानों को नहीं मिलेगी तो वो चीज़ों को नहीं उगाएंगे, और जब नहीं उगाएंगे फसलों को तो फसलों की डिमांड जो होगी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी और कीमतें भी बहुत ज़्यादा बढ़ेंगी, उतार चढ़ाव भी बहुत ज़्यादा होगा। दूसरी चीज़ क्या है, अगली चीज़ ये है कि हमारे यहाँ जैसे जो मूल्य प्रणाली है उसका सही काम ना कर पाना, ठीक है, उसकी प्रभाविता जो है वो बहुत कम है, ठीक है। जैसे ग्रामीण क्षेत्रों में जाएंगे तो जो अ, हमारे यहाँ नेशनल जो नैम है, नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, तो अभी आप सोच कर देखिए कि जो ग्रामीण क्षेत्र के जो बहुत छोटे-छोटे किसान हैं तो उनको इस चीज़ का लाभ नहीं मिल पाता है। तो इसमें सरकार का हस्तक्षेप भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अगली चीज़ क्या है उतार चढ़ाव के, जैसे स्टॉकिस्ट जो होते हैं, ठीक है, कि जो कीमतों में जो उतार चढ़ाव आता है ये स्टॉक करने के कारण भी आता है कि जैसे माल को स्टॉक कर लिया आपने, ठीक है, अभी आपने सस्ते रेट में स्टॉक कर लिया, फिर जब महंगा होगा तब हम उसको बेचेंगे, ठीक है। तो ऐसी परिस्थितियों के कारण भी उतार चढ़ाव आते हैं। और अगली चीज़ क्या है, जो मांग और पूर्ति में असंतुलन जो है, मांग और पूर्ति में असंतुलन के कारण जो है वो भी उतार चढ़ाव देखा जाता है कि डिमांड कभी-कभी ऐसा होता है कि आप लोगों ने देखा होगा कि फसल किसी साल या किसी छः महीने में बहुत अच्छी हो गई, जब ज़्यादा चीज़ बहुत ज़्यादा मतलब वस्तुएं और जो फसलें हैं मार्केट में पहुंच जाएंगी तो ऐसी मात्रा में जो कीमतें हैं वो नीचे हो जाएंगी, डाउन हो जाएंगी, ठीक है। और यहीं पर अगर डिमांड अधिक है और सप्लाई साइड कम है तो उस समय कीमतों में वृद्धि होगी। ठीक है, तो ये कुछ हमारे यहाँ भारत में कृषि जो उत्पाद हैं उसमें उतार चढ़ाव के कारण माने जाते हैं। अब अगली चीज़ क्या है, कृषि उत्पादों की कीमतों में जो उतार चढ़ाव होता है इसके प्रभावों को देख लेते हैं। तो सबसे बड़ा प्रभाव तो हमारे यहाँ किसानों पर ही पड़ता है। जो उतार चढ़ाव होता है भाई, कहीं ना कहीं कृषि ही प्रभावित होती है कि जब एक किसान को पैसा नहीं मिलेगा, पैसा नहीं मिलेगा तो क्या करेगा कि उसकी बचत भी नहीं होगी। एक तो बचत नहीं करते वो लोग क्योंकि उनके पास इतनी मात्रा में पैसा भी नहीं आता, ठीक है। और जो कृषि कार्य हैं, कृषि कार्य में अगर एक किसान के पास में पैसा नहीं पहुंचेगा तो ऐसी स्थिति में क्या करेगा वो? जैसे जो उर्वरक लाने होंगे या जैविक खादें लानी होंगी या अच्छे तकनीकी के या अच्छी गुणवत्ता के जो बीज हैं वो लाने होंगे, तो वो नहीं ला पाएगा। ऐसी स्थितियों में क्या है, ऐसी स्थितियों में जो कीमतों का उतार चढ़ाव, अब एक किसान ने गेहूँ का उत्पादन किया, ठीक है, मान लीजिए सत्तर कुंटल गेहूँ हुआ। अब मार्केट में उतार चढ़ाव के कारण उसके जो गेहूँ है या चावल है वो सस्ते रेट में जा रहा है। तो अगली बार जब वो देखेगा कि हमारी लागत ही नहीं निकल पाई तो वो कभी कृषि नहीं करेगा, अपने लिए खाने पीने के लिए कर लेगा, लेकिन मार्केट में बेचने के लिए नहीं करेगा क्योंकि वो लाभकारी ही नहीं है। ठीक है, तो ये सबसे बड़ा उतार चढ़ाव का प्रभाव जो है किसानों पर पड़ता है, सरकार पर भी पड़ता है। पूछे कैसे? देखिए, सरकार पर ऐसे पड़ता है कि जैसे बजट में योजनाएँ बनाई जाती हैं कि हाँ ये कृषि से संबंधित योजनाएँ हैं और इस बार हम एफसीआई के माध्यम से इतनी खरीदारी करेंगे, तो जो बजटीय योजनाएँ होती हैं वो और ज़्यादा जटिल होती चली जाती हैं। ठीक है, ये जो उतार चढ़ाव होता है इसके कारण, ठीक है, जो पीडीएस सिस्टम है वो भी प्रभावित होता है। और किसानों में क्या है, किसानों में इसी इन्हीं कारणों की वजह से एक आक्रोश की भावना भी पनपती पनपने लगती है। और जो अगला प्रभाव पड़ता है उतार चढ़ाव के कारण, वो निर्यातकों पर पड़ता है। जो लोग निर्यात करते हैं अधिक अधिक मात्रा में, अब उन्हीं को अगर प्रॉफिट नहीं होगा, उन्हीं को धनार्जन नहीं होगा या धनापूर्ति अधिक नहीं होगी, उनको अगर धन की आपूर्ति बहुत कम होने लगी, तो ऐसी स्थिति में क्या है, वह व्यक्ति जो निर्यातक है वो कहीं ना कहीं से ऋण लेगा, ठीक है, वो कहीं ना कहीं से उधार लेगा पैसे कि हाँ अभी दे दीजिए, मैं माल खरीद के निर्यात करने के बाद जो भी प्रॉफिट होगा उससे मैं दूंगा। तो ऐसी स्थितियों में क्या है, निर्यातक भी प्रभावित होते हैं। जो ये जो कृषि उत्पाद हैं उनकी कीमतों में जो उतार चढ़ाव होता है इस पर, ठीक है। अगली चीज़ क्या है, उपभोक्ताओं पर भी प्रभाव पड़ता है। अब आप सोच कर देखिए कि आज की डेट में कोई एक व्यक्ति है, उसको टमाटर, अब आप टमाटरों की कीमत देख सकते हैं, कहीं-कहीं पर दो सौ रुपये किलो कल की डेट में टमाटर बिके हैं। अब आप सोच कर देखिए कि कैसी भयावह स्थिति है, दो सौ रुपये किलो टमाटर, प्याज बहुत महंगी, बाकी सब्जियां बहुत महंगी। तो ये लोगों के पैनिक होने का कारण है केवल। सरकार तो अपनी तरफ से बहुत कुछ कर रही है, लेकिन ये लोगों का जो पैनिक होने का कारण है, यही सबसे बड़ा मुद्दा माना जाता है। ठीक है, तो जो उपभोक्ता है, अगर इस व्यक्ति को उतार चढ़ाव ज़्यादा होगा, अगर बहुत महंगी हो गई चीज़ें, तो यह क्या करेगा, यह जो इसका घरेलू बजट है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाएगा। वो जो बचत करता होगा वो भी नहीं कर पाएगा, फैमिली प्लानिंग भी नहीं कर पाएगा, अगले अच्छे से बच्चों को जो सुविधाएं दे रहा था वो भी नहीं दे पाएगा, जो उसने निजी प्रयोज्य हेतु कुछ पैसे रखे होंगे वो भी प्रभावित होंगे और उनको भी वो खान पान की वस्तुओं में लगा देगा, फसलों को खरीदने में या जो खाद्यान्न है उसको खरीदने में। तो ये सारी चीज़ें कृषि कीमतों, जो कृषि उत्पाद है उनकी कीमतों में उतार चढ़ाव के प्रभाव माने जाते हैं कि किन किन पर, किन किन व्यक्तियों पर, किन किन चीज़ों पर प्रभाव पड़ता है। ठीक है, अब इससे ये भी चीज़ होती है कि राजस्व जो है, अब आप सोच कर देखिए कि अगर अच्छी कीमत पे चीज़ें नहीं बिकी तो जो टैक्स कलेक्शन है वो भी कहीं ना कहीं प्रभावित होता है। जो नैम है, नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, तो कहीं ना कहीं ये भी प्रभावित होता है। तो कुल मिलाकर प्रभाविता जो कीमतों में उतार चढ़ाव है, इसके कारण प्रभाविता बहुत अधिक हो जाती है। ठीक है, तो इस प्रश्न को आप लोग लिखिए, 200 प्रश्नों में, 200 शब्दों में इस प्रश्न को आप लोगों को लिखना है। बहुत अच्छी तरीके से इस प्रश्न को लिखते रहिए। ठीक है, इसकी पीडीएफ आप लोगों को पेड व्हाट्सएप ग्रुप चल रहा है 2020 मेंस के लिए, तो जो लोग भी ज्वाइन करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल पड़ी हुई है, या तो इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। चलिए ठीक है, thank you देखने के लिए।